हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की इस वीडियो में। एंड इस वीडियो में हम दो तीन पॉइंट्स के बारे में बात करने वाले हैं। बात करेंगे हम ओकन मोबाइल ऐप के बारे में, OFounders account and become an affiliate के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले ओकन मोबाइल ऐप की बात करें तो कुछ फाउंडिंग मेंबर्स का मेरे पास मैसेज आया है, कॉल भी आया है कि वो लोग ओकन मोबाइल ऐप को यूज़ कर रहे हैं और अच्छे से यूज़ कर पा रहे हैं। और कुछ का क्वेश्चन आया है कि क्या हम इसको यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि मैंने भी चेक किया है, राइट। ओकन मोबाइल ऐप को लॉगिन करके मैंने भी चेक किया है, अच्छे से लॉगिन हो रहा है, यूज़ कर पा रहे हैं। तो ये हमारा ही एप्लीकेशन है, अगर आप यूज़ करना चाहें तो बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, राइट। ओकन मोबाइल ऐप को अगर आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन करते ही डायरेक्टली आपके इकोसिस्टम का डैशबोर्ड आपके सामने ओपन हो जाता है। जैसे आप ब्राउज़र के थ्रू, गूगल ब्राउज़र या क्रोम ब्राउज़र के थ्रू अपना इकोसिस्टम लॉगिन करते हैं, सेम टू सेम अगर आप ओकन मोबाइल ऐप के थ्रू लॉगिन करेंगे तो सेम टू सेम जैसे आपका ब्राउज़र पे लॉगिन होता है इकोसिस्टम का डैशबोर्ड, वैसे ही आपका ओकन मोबाइल ऐप में भी ओपन हो जाता है, लॉगिन हो जाता है। मतलब दोनों सेम टू सेम है। या तो आप ओकन मोबाइल ऐप को लॉगिन कीजिए या फिर आपका ब्राउज़र लॉगिन कीजिए, दोनों आपको, दोनों जगह आपको सारी चीज़ें सेम ही मिलेगी। तो बिल्कुल आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा, ओकन मोबाइल ऐप को लॉगिन कर रहे हैं इसका मतलब ये नहीं कि आपको वहाँ पर ओकन का एक्सेस मिल जाएगा। नहीं फ्रेंड्स, ओकन का एक्सेस आपको वहाँ पर नहीं मिलेगा क्योंकि ओकनेक्ट अभी एक्टिव नहीं है। जब एक्टिव होगा तभी आपको उसका एक्सेस होगा। लेकिन जो लोग ओकन मोबाइल ऐप के थ्रू इकोसिस्टम को लॉगिन करके यूज़ करना चाहते हैं, बिल्कुल आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने आपको पहले ही बताया है कि इस समय अपना O E S mobile app active नहीं है। अगर आप O E S mobile app को लॉगिन करेंगे तो वो आपका लॉगिन नहीं होगा, ये बात आप लोग ध्यान दीजिएगा, राइट। इसके अलावा अगर हम OFounders Account की बात करें तो कुछ लोगों का मेरे पास मैसेज आया है कि OFounders Account को अगर हमें लॉगिन करना होगा तो किस ईमेल आईडी एंड पासवर्ड से लॉगिन करना होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक दो दिन से हमारा OFounders Account का लॉगिन पेज तो ओपन हो रहा है, जो लैंडिंग पेज होता है तो वो तो ओपन हो रहा है, लेकिन वहाँ पर अगर हम अपना यूज़र आईडी पासवर्ड फिल करके लॉगिन करते हैं तो लॉगिन नहीं हो रहा है, इनवैलिड क्रेडेंशियल्स का एरर आ जाता है। लेकिन जब कुछ ही दिनों में अपना ये लॉगिन प्रोसेस अच्छा हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा, यानी कि जब OFounders Account लॉगिन होने लगेगा उस समय हम किस ईमेल आईडी पासवर्ड से लॉगिन करेंगे, मैं आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जिससे आप पहले जिससे आप पहले तीन चार महीने पहले आप लॉगिन करते थे OFounders Account को जिस आईडी पासवर्ड से, सेम उसी आईडी पासवर्ड से आपको OFounders Account लॉगिन करना है। एग्जाम्पल के लिए अगर आप फाउंडिंग मेंबर हैं, एज अ फाउंडिंग मेंबर आप इकोसिस्टम में रजिस्टर्ड हैं, तो आपके इकोसिस्टम प्रोफाइल में आपका जो अल्टरनेट ईमेल एड्रेस है वो आपको वहाँ पर दिखाई देता होगा फ्रेंड्स। तो वो आपका ओ फाउंडर का यूज़र आईडी हो गया, यानी कि OFounders Account को अगर लॉगिन करना है तो वही अल्टरनेट ईमेल एड्रेस आपको फिल करना है। और OFounders Account क्रिएट करते समय जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो पासवर्ड आपको वहाँ पर फिल करना है। तो अल्टरनेट ईमेल एंड एंड जो पासवर्ड है जो आपने क्रिएट किया था, इन दोनों के थ्रू आपको OFounders Account लॉगिन करना होगा। जब कुछ दिनों में अपना ये बेहतर हो जाएगा लॉगिन प्रोसेस OFounders Account का, तो फिर उस समय आप लोग लॉगिन कीजिएगा। उम्मीद है कि ये दो चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। और इकोसिस्टम को लॉगिन करते समय इस समय जो अपना डैशबोर्ड पर सबसे ऊपर बिकम एन एफिलिएट का ऑप्शन आ रहा है, तो काफ़ी फाउंडिंग मेंबर्स का लगातार क्वेश्चन आता रहता है। मैंने स्टार्टिंग में जब अपना इकोसिस्टम रीओपन हुआ था तभी मैंने इन्फॉर्मेशन दे दिया था कि बिकम एन एफिलिएट का जो ऑप्शन दिखा रहा है, जो बटन हमें दिखा रहा है इकोसिस्टम डैशबोर्ड पर सबसे ऊपर, तो वहाँ पर हमें कुछ भी नहीं करना है, जस्ट उसको ऐसे ही रहने दीजिए, राइट। ये onpassive की साइड से है, ये बाय डिज़ाइन है, राइट। उसको ऐसे ही रहने दीजिए, कुछ मत कीजिए, उसको ऐसे छोड़ दीजिए। जो भी होगा कंपनी की तरफ से या तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ से वो ऑप्शन हट जाएगा, या फिर अगर उसके रिगार्डिंग कुछ करना होगा तो ऐसा हमें खुद बता देंगे। इकोसिस्टम में जो अपडेट सेक्शन है वहाँ पर पॉपअप में मैसेज आ जाएगा कि हमें क्या करना है, राइट। तो जब तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आती तब तक हमें कुछ नहीं करना है, उसको वैसे ही रहने देना है फ्रेंड्स। तो ये थे फ्रेंड्स कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसके रिगार्डिंग मुझे आपसे बातें करनी थी। उम्मीद है कि ये पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आगे होंगे एंड ये वीडियो भी आपको इन्फॉर्मेटिव ज़रूर लगी होगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा एंड चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।